हलो फ्रेंज मैं मिनाकशी वेलकम बैक टो आवर ट्रिम्लान चैनल कैसे है आप सब उमेद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे फैमिली के साथ होंगे सेफ होंगे और अच्छे से गार्डिनिंग भी कर रहे होंगे क्योंकि अभी तो मनसुन का सिजन है तो इस टाइम पर गार्डिनिंग बहुत अच्छे से हम लोग कर सकते हैं और चारो तरफ ग्रिनारी दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है मेरे गार्डिन में और भी कुछ प्लांट्स मैं आड़ करना चाहती हूँ और यहां पी इंडोर प्लांट और ओर्नमेंडल प्लांट का बहुत अच्छा कलेक्शन है तो यह एक रोटसाइट शॉप है तो चलिए मैं यह शॉप भी दिखाती हूँ साथ में प्राइस तो इसे ही बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं यह प्लांट यहां पे 100 रुपीज में मिल जाएगा उसके बाद यहां पे यह देखिए यह एगलोनेमा के और एक वराइटी है बहुत ही हल्दी प्लांट है इस तरह के 6 इंचिस पॉट में लगे हुए है टेरा कोटा 150 में मिल जाएगा यह देखिए और यह भी एक प्लांट से कही सारे प्लांट तैयार हो जाते हैं तो दिखने में बहुत सुंदर है अगर बैलकनी गार्डेनिंग करना चाते हैं तो इस तरह के प्लांट जरूर एट कर सकते हैं और उसके बाद यहां पे यह देखिए यह है कफी हाड़ी प्लांट है मॉस्चर पसंद करता है हिमरीटी लौविंग लेकिन गार्दिन में गृणारी आठ करने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है ते कि इस तरह का प्लांट है काफी हल्दी प्लांट है चोटे पॉट में लगे हुए प्लांट है कि और इच प्लांट यहाँ पे 80 रुपीज में मिल जाएगा और यहाँ पे यह देखिए यह एगलोनेमा की और एक वराइटी है और यह ग्रीन, वाइट और रेड में है बहुती अच्छा कंबिनेशन है पॉट में लगे हुए प्लांट है और बिक साइस का प्लांट है यह 300 में मिल जाएगा यहाँ पे यह है अरेलिया की एक वराइटी यह भी गार्डेन में बहुत अच्छे से ग्रीनरी आट करता है वैसे इसको बॉल अरेलिया बोलते है इच 60 रुपीज में मिल जाएगा और यहाँ पे यह देखिए यह ड्रेसीना है ड्रेसीना की ही एक वराइटी है तो यह भी मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है यह देखिए इस तरह का यह 80 रुपीज में मिलेगा उसके बाद यहाँ पे है देखिए पीस लिली जो की बहुत ही अच्छा एयर प्यूरिफायर होता है हम सभी जानते है और घर के अंदर भी रख सकते है इच प्लांट यहाँ पे 110 रुपीज में मिलेगा वैसे यहाँ पे बारगेनिंग चलता है थोड़ा बहुत बारगेनिंग तो आप कर ही सकते हैं यहाँ पे आके यहाँ पे है golden fern बहुत ही अच्छा लगता है खास करके hanging basket में दिखने में बहुत सुन्दर लगता है इच प्लांट यहाँ पे 80 रुपीज में मिल जाएगा और देखें काफी healthy है बुशी प्लांट है यह देखें इस तरह से है और है यहाँ पे शिफलेरा की प्लांट जो की छोटे छोटे ग्रो बैग में लगे हुए है इच प्लांट 50 रुपीज में यहाँ पे मिल जाएगा यहाँ पे है देखें छोटा सा एरेलिया छोटे ग्रो बैग में लगे हुए है यह 40 रुपीज में मिलेगा वैसे ये cutting से बहुत easily grow हो जाता है और यहां पे जितने भी plant मैं दिखा रही हूँ सभी indoor plant है और उसके बाद ये जो plant है इसका नाम मुझे पता नहीं है लेकिन बहुत ही unique लग रहा है ये 60 रुपीस में मिलेगा मुझे बहुत पसंद आया है ये plant इस तरह के grow bag में लगे हुए है ये देखिए काफी healthy है ये plant पी और बहुत ये unique सा लगा है मैं अभी तब तो नहीं देखी हूँ ये मुझे पहली बार दिख रहा है अगर किसी को इसका नाम पता है तो प्लीस मुझे बताना यहां पे है rubber plant ये देखिए काफी healthy plant है जो की बहुत अच्छा air purifier है घर के अंदर भी इसको रख सकते है जहां पे bright sunlight आता है वैसे जगाओ में और ये 110 रुपीज में मिल जाएगा और यहां पे बहुत सारे croton है और अलग-अलग variety में है प्राइस भी अलग-अलग है लेकिन starting price है 40 रुपीज और इस plant का तो मुझे नाम पता नहीं है लेकिन दिखने में बहुत सुन्दर है वैसे अगर किसी को इसका नाम पता है कोई अगर confirm है तो फ्लीज मुझे comment करके बताईएगा यहां पे ये plant 80 रुपीज में मिल रहा है यह मुझे थोड़ा costly लग रहा है और उसके बाद यहां पे ये देखिए ये है जनाडू फालो डेंडरॉन की एक वराइटी है ये गोल्डन जनाडू है वैसे मेरे पास तो green है और यहां पे ये 80 रुपीज में मिल रहा है ये मुझे अच्छा डिल लग रहा है यहां पे है variegated spider lily जो कि 100 रुपीज में मिल रहा है और यहां पे और भी बहुत सड़ी indoor plants है bonsai है कुछ flowering plants है जो कि मैं next video में share करूंगी क्योंकि video बहुत ही लंबा हो रहा है तो होप करती हूँ आज का video आप सब को पसंद आया है अगर पसंद आया है तो वीडियो को like, comment and share कीजिएगा अगर इस channel पर पहले बार विजिट कर रहे है मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो please channel को subscribe कर लीजिएगा बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा तो आज के लिए bye bye take care, happy gardening